नमस्कार दोस्तों, फिर से स्वागत है आपका एक नई वीडियो के साथ। दोस्तों इस वीडियो में आपको बताने वाली हूँ, अगर आपके पास Vivo T1 5G है या कोई और मॉडल है वीवो का, तो यहाँ पे आप notification ki setting kaise kar सकते हैं। तो notification आपको ऑफ करने हैं या फिर फुल सेटिंग करनी है, तो फुल सेटिंग यहाँ पे आपको बता देती हूँ। तो इसके लिए आप चले जाएंगे यहाँ पे सेटिंग पे। सेटिंग पे जाने के बाद यहाँ पे आपको स्क्रॉल करना है, नोटिफिकेशंस का ऑप्शन है, आप इस पर क्लिक कर लेंगे। इसके बाद यहाँ पे आपको ऐप सेटिंग का ऑप्शन देखने को मिलता है। ऐप सेटिंग पे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको एप्लीकेशंस देखने को मिल जाएंगे जिसकी तरफ से आपको notification रिसीव होते हैं। इस पे क्लिक करके आप ऑल ऐप कर लेंगे तो यहाँ पे सारी एप्लीकेशंस आ जाएंगी। तो यहाँ से आप डायरेक्ट ऑफ कर सकते हैं अगर डायरेक्ट बंद करना है तो, लेकिन अगर डायरेक्ट नहीं बंद करना है तो यहाँ पे आप जैसे मौज की है तो इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे अंदर से भी इसको ऑफ कर लेंगे। और ज़्यादातर सेटिंग अंदर की क्रोम की होती है, तो क्रोम की आप यहाँ पे अंदर से कर सकते हैं, जैसे क्रोम हो गया, गूगल हो गया, तो यहाँ पे इस टाइप से ये नोटिफिकेशंस आपको देखने को मिल जाती हैं। तो किस टाइप की notification आपको बंद करनी है वो आप यहाँ पे बंद कर सकते हैं और चालू कर सकते हैं। इसके बाद आप बैक कर लेंगे, notification हिस्ट्री आ जाता है। तो यहाँ पे आप अगर notification हिस्ट्री ऑन कर देंगे तो यहाँ पे आपको पुरानी से पुरानी भी notification बार-बार आपकी स्क्रीन पे दिखती रहती है जब तक आप उसको ओपन करके देख ना लें। इसके बाद यहाँ पे आपको डिवाइस ऐप notification का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। तो डिवाइस ऐप के notification यहाँ पे जो अलाउ कर रखे हैं वो देखने को मिल जाते हैं। आप इसके बंद कर सकते हैं यहाँ से, और not allow ये वाले हैं तो इनको ऑन कर सकते हैं। और इसके बाद यहाँ पे कन्वर्सेशन आ जाता है, तो कन्वर्सेशन यहाँ पे दिख जाएगी। बबल का ऑप्शन आ जाता है, तो बबल यहाँ से आप बंद कर सकते हैं और चालू कर सकते हैं। इस टाइप से बबल्स के ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं ना, notification बबल आ जाता है स्क्रीन पे। और यहाँ पे notification ऑन lockscreen, तो lockscreen पे notification आपको कैसा दिखता है, कंटेंट वगैरह हाइड हो जाते हैं या फिर, अ, साइलेंट कन्वर्सेशन आपको हाइड करना है तो यहाँ पे आप इसको ऑन कर सकते हैं, ये वाला ऑप्शन, ठीक है। तो जो साइलेंट notification होगा उसका कन्वर्सेशन आपका हाइड रहेगा। बाकी आप डोंट शो एनी notification भी कर सकते हैं lockscreen पे। सेंसिटिव notification आपको बंद करना है ताकि आपकी जो सेंसिटिव कंटेंट वगैरह होते हैं वो lockscreen पे शो ना हो। और वेक स्क्रीन आप ऑन कर सकते हैं ताकि स्क्रीन की लाइट ऑन हो जाए notification आने पे। और यहाँ पे hide silent notification on status bar, मतलब कोई भी notification को आपने साइलेंट कर रखा है तो यहाँ पे notification बार में वो शो नहीं करेगा। और यहाँ पे स्नूजिंग आपको बंद रखनी है, ये स्नूजिंग मैंने आपको बताया था कि notification आपको बार-बार स्क्रीन पे दिखते हैं जो। और यहाँ पे एक्शन एंड रिप्लाई का ऑप्शन चाहिए, नीचे व्हाट्सअप वगैरह के नीचे रिप्लाई का ऑप्शन चाहिए तो आप इसे ऑन कर सकते हैं। होम स्क्रीन आइकन का ऑप्शन आ जाता है, वो आइकन पे बैच का ऑप्शन आ जाता है, जो डॉट आता है ना वो डॉट यहाँ पे नंबर में चेंज कर सकते हैं या फिर डॉट में या फिर रिमूव कर लीजिएगा।
बाकी notification साउंड यहाँ से आप चेंज कर सकते हैं, अपनी पसंद का साउंड चेंज कर लीजिएगा। डू नॉट डिस्टर्ब आ जाता है और कुछ नहीं करना आपको, बैक कर देना है। तो इस टाइप से सेटिंग कर लीजिएगा। चलिए मिलते हैं आपको एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।